कृष्ण, आप सभी को 17 नवंबर 2023 का दैनिक राशिफल लेकर मैं आ चुकी हूँ। कर्क सिंह कन्या किसका टूटेगा दिल, जाने दैनिक राशिफल और साथ में उपाय। तो सभी लोग परेशान होते हैं, क्या कहते हैं उनके सितारे, तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले राशि है मेष राशि। मेष राशि के जातक आपको आज अधिक मेहनत करने की ज़रूरत है। माता जी के स्वास्थ्य की चिंता सताएगी। यदि आप व्यवसाय करते हैं तो व्यवसायिक दृष्टि से भी उन्नति के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। भवन, वाहन इत्यादि की सुख सुविधा प्राप्त होगी। स्थायी संपत्ति के मामले में कोई निर्णय लेना ठीक नहीं है। आज यात्रा करना आपके लिए सही नहीं रहेगा। अगर आप अपना ज्ञान और अनुभव औरों के साथ बांटेंगे तो निश्चय ही आपको प्रतिष्ठा मिलेगी। आज क्या नहीं करें, आज झूठ ना बोले और किसी की चुगली ना करें। आज का महा उपाय, आज आप भगवान गणेश जी की ज़रूर से ज़रूर आराधना करें। आज का शुभ रंग है हरा। वृष राशि। वृष राशि वालों, आज किए गए कार्यों से आपको लाभ मिलेगा। खासकर आज पैसों से संबंधित काम करें, उनका पूरा परिणाम आपको मिलने के योग हैं। संतान का मार्गदर्शन जरूर करें। आपको कुछ मौकों पर आत्मविश्वास की कमी हो सकती है, लेकिन आप अपने रास्ते में आने वाली बाधाओं को दूर करने में सक्षम होंगे। आपके घर के कलह मिट जाएंगे। इसके विपरीत आपके व्यवसाय या कार्य क्षेत्र का समय उत्तम है। अपनी निजी जिंदगी में दूसरों को दखल ना दें। आज क्या नहीं करें, आज गलतफहमी को हावी ना होने दें। आज का महा उपाय, गणेश जी की पूजा अवश्य करें। आज का शुभ रंग है हरा। मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातक आज लंबे समय से अटके मुआवजे और कर्ज आदि आखिरकार आज आपको मिल ही जाएंगे। असमंजस की स्थिति तथा अनावश्यक सोच आपके कार्य में व्यवधान उत्पन्न कर सकती है, इसलिए आप अनावश्यक सोच में ना पड़ें। आपको अपने दिन की शुरुआत योग और मॉर्निंग वॉक से करनी चाहिए। परिवारजनों एवं संतानों से अनबन हो सकती है। अगर आप किसी गुरु का आशीर्वाद प्राप्त करेंगे तो आपके सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। आज क्या नहीं करें, आज पुरानी बातों पर ध्यान ना दें। आज का महा उपाय, गाय को हरा चारा खिलाएं, धन लाभ होगा। आज का शुभ रंग है नीला। कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए आज जीवन साथी से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। पारिवारिक मोर्चे पर लंबित कार्य परेशान करेंगे और आपका जीवन साथी परेशान हो सकता है। आपको आवश्यकता के अनुसार चीज़ों को प्रबंधन करना चाहिए। किसी दूसरे की चेष्टा पर स्वयं लाभ उठा लेना बहुत दिनों तक जारी नहीं रहेगा, इसलिए खुद का काम शुरू करें। बड़ों से परामर्श लिए बिना कोई भी काम ना करें। करीबी दोस्त और साझेदारी नाराज होकर आपकी ज़िंदगी मुश्किल बना सकते हैं। आज क्या नहीं करें, आज मन की बात दोस्तों से कहने से बचें। आज का महा उपाय, आज पीपल के पेड़ के नीचे जल, दिया जलाएंगे तो मानसिक परेशानी दूर हो, होगी। आज का शुभ रंग है लाल। सिंह राशि। सिंह राशि के जातक आज आप कामकाज को अत्यंत युक्ति संगत व सुचारू करेंगे। स्वास्थ्य में कष्ट प्रतीत होगा। धर्म कर्म में भी रुचि बढ़ेगी। कोई ऐसी खबर भी आपको मिल सकती है जो आपके जीवन को अच्छे मार्ग की ओर प्रशस्त करेगी। कुछ सामाजिक या धार्मिक सेवा के कार्य भी किए जा सकते हैं। घर से निकलने से पहले बड़ों के पैर छूकर उनका आशीर्वाद लें। आप दोस्तों के साथ बेहतरीन वक्त बिताएंगे, लेकिन गाड़ी चलाते वक्त ज़्यादा सावधानी बरतें। आज क्या नहीं करें, आज शराब पीने से बचें। आज का महा उपाय, आज गणेश जी की स्तुति अवश्य करें। आज का शुभ रंग है हरा। कन्या राशि। कन्या राशि के जातक आज जीवन साथी की ओर से जानबूझकर भावनात्मक चोट मिल सकती है, जिसके चलते आप उदास हो सकते हैं। अपनी भावनाओं को वश में रखें। मोर्चे पर बच्चों का तनावपूर्ण प्रतिस्पर्धी दिन होगा। व्यवसायी एक नए उद्यम में आएंगे जो उनकी रुचि का होगा। शत्रु वर्ग के लोग परास्त होंगे। आपको बच्चों जैसा भोला स्वभाव फिर सतह पर आ जाएगा और आप शरारती मनोदशा में होंगे। आज क्या नहीं करें, आज सेहत को लेकर लापरवाही ना करें। आज का महा उपाय, आज लाल मसूर की दाल दान करेंगे तो अच्छा होगा। आज का शुभ रंग है लाल। तुला राशि, तुला राशि के जातक आज ऐसे लोगों से जुड़ने से बचें जो आपकी प्रतिष्ठा को आघात पहुंचा सकते हैं। बातचीत में संयम रखें। आज आप बहुत भावनाशील रहेंगे, आपका स्वाभिमान भंग हो सकता है। सकारात्मक विचारों के जरिए इन समस्याओं से निजात पाई जा सकती है। आर्थिक तौर पर सुधार तय है। संतान की तरफ से शुभ संदेश की प्राप्ति हो सकती है। नौकरी के क्षेत्र में अधिकारी वर्ग के लोग आपसे प्रसन्न दिखाई देंगे। कुल मिलाकर फायदेमंद दिन है। आज क्या नहीं करें, आज वाणी पर संयम अवश्य रखें। आज का महा उपाय, आज हनुमान मंदिर में केले चढ़ाएं, सूर्य जल चढ़ाएं तो धन लाभ होगा। आज का शुभ रंग है गुलाबी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि के स्वामी जातक आज परिश्रम की अधिकता रहेगी। कुछ पुराने मित्रों से संपर्क बन सकते हैं। पारिवारिक मोर्चे पर चीजें मिलीजुली रहेंगी, लेकिन माता-पिता का स्वास्थ्य एक बड़ी चिंता का विषय होगा। आपके प्रिय को मामूली मुद्दे पर गुस्सा आ सकता है। किसी के बोलने से आपकी भावनाओं को ठेस लग सकती है। भगवान के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी। आपके नए मित्र बन सकते हैं। कुछ महत्वपूर्ण लोगों से भी मुलाकात होने की संभावना है। आज क्या नहीं करें, आज के दिन किसी प्रकार का कर्ज ना लें और ना ही दें। आज का महा उपाय, भैरव देव की पूजा करें, उन्हें दूध और इमरती चढ़ाएं तो धन लाभ होगा। आज का शुभ रंग है हरा। धनुराशि, धनुराशि के जातक आज के दिन थकावट देने वाला रहेगा। सुस्वादु खान पान में रुचि बढ़ेगी। आपके पारिवारिक जीवन में चली आ रही अनबन की समस्या समाप्त हो सकती है। अनजान व्यक्ति पर भरोसा ना करें, अन्यथा नुकसान उठाना पड़ सकता है। सरकारी नौकरी से जुड़े लोगों को लाभ होगा। पति पत्नी का प्रेम जीवन और भी खूबसूरत हो सकता है। बातचीत को रिश्ते सुधारने का जरिया बनाएं। बेहतर स्वास्थ्य के लिए तली भुनी चीज़ों से दूर रहें और नियमित व्यायाम करें। आज क्या नहीं करें, आज सेहत पर मौसम का प्रभाव पड़ सकता है, इसलिए संभल कर रहें। आज का महा उपाय, आज गणेश जी को भोग लगाएं और प्रसाद गरीबों में बांट दें। आज का शुभ रंग है काला। मकर राशि, मकर राशि के जातक आज पुराने वादे पूरे करने का सही समय है। नौकरी और करियर के क्षेत्र में किस्मत का साथ मिलेगा। विरोधियों का प्रभाव कम हो सकता है। वाणी की नर्मता ही आपको सफल बना सकती है। प्यार मोहब्बत के मामले में जल्दबाजी में कदम उठाने से बचें। कारोबार एवं नौकरी के क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा बनी रहेगी। आपका स्वास्थ्य सामान्य रहेगा। सहयोगी मदद के लिए हाथ बढ़ा सकते हैं। अपने काम से काम रखना बेहतर रहेगा। दूसरों के मामले में कम से कम दखल दें। आज क्या नहीं करें, आज तनाव से बचें। आज का महा उपाय, मोती धारण करेंगे तो मानसिक शांति मिलेगी। आज का शुभ रंग है हरा।
कुंभ राशि कुंभ राशि के जातक आज निवेश फायदेमंद रहेगा और समृद्धि लेकर आएगा। मानसिक परेशानियों में कुछ कमी भी आ सकती है तथा आज प्रसन्न रह सकते हैं। आपके प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी। आप अपना अच्छा समय परिवार के लोगों के साथ बिता सकते हैं। आपके पारिवारिक जीवन में सुख और शांति बनी रहेगी। मिथुन राशि वाले लोग दयालु और उदारता का व्यवहार कर सकते हैं। मानसिक व्यग्रता और शारीरिक अस्वस्थता रहेगी। केवल सकारात्मक विचारों को ही दिमाग में आने दें। आज क्या नहीं करें, आज नशे से दूर रहें। आज का महा उपाय, आज आप भगवान गणेश की पूजा आराधना विशेष रूप से करें। पीपल के वृक्ष में जल चढ़ाएं। आज का शुभ रंग है हरा। मीन राशि मीन राशि के जातक आज आपके लिए थोड़ा कष्टदायी हो सकता है, इसलिए सभी कार्यों में सावधानी बरतें। कार्यों के प्रति जोश एवं उत्साह रहेगा। अपने वरिष्ठों के साथ किसी भी तरह के अहंकार में आने से बचें। काम पर कोई आपका फायदा उठाने की कोशिश कर सकता है, इसलिए आपको इस बारे में सतर्क रहने की ज़रूरत है। नवीन वस्त्र एवं आभूषणों को खरीदारी होने की संभावना है। बाहर घूमना फिरना, पार्टी और मौज मस्ती आपको अच्छे मूड में रखेंगे। आज क्या नहीं करें, आज किसी का अपमान ना करें। आज का महा उपाय, आज अनार का पेड़ लगाएं, इससे आपकी पारिवारिक और संतान संबंधी समस्या का निदान होगा। आज का शुभ रंग है नीला। तो आज का दैनिक राशिफल हो चुका है। आपका दिन मंगलमय हो। आपके ऊपर भगवान की असीम कृपा दृष्टि सदैव बनी रहे। आपके जीवन में कोई भी परेशानी कष्ट ना आए। अब मुझे आज्ञा दीजिए, फिर आती हूँ कल के दैनिक राशिफल के साथ में। जय श्री कृष्ण आप सभी को।